हेलो दोस्तों, welcome back to another video. और आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट दो न्यूज़ के बारे में बताने वाला हूं। सबसे पहला न्यूज़ है कि Vodafone Idea या फिर vi India से एग्जिट के बारे में बात किया है पहली बार, और इसके बारे में पूरा डिटेल्स, एग्जिट होगा तो कब तक होगा, किस रीजन से होगा, क्या सीन है, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। सेकंड जो है कि Jio Phone NXT का कुछ Specification Leak हुआ है, उसके बारे में बताऊंगा। और वीडियो देखने के बाद जरूर से कमेंट्स पे लिखिएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। So without any further delay, मैं हूं utsav फ्रॉम कोलकाता, आप देख रहे हो UTSAV rocks tech. That being said, चलो शुरू करा जाए। I can guarantee you कि ये सबसे बेस्ट वीडियो है। अगर आपको बंगाली समझ में आता है, मेरा बंगाली जो टेक चैनल है वहां पे मैंने एक वीडियो अपलोड किया है, the best smartphones to buy under 20,000। Bengali में है पूरा वीडियो। अगर आपको बंगाली समझ में आता है, ऊपर आई में मैंने वीडियो दिया है, ये वीडियो देखने के बाद उसे जरूर से देखिएगा। I can guarantee you that is the best possible video in Bengali available right now. अगर Vodafone Idea की बात करें तो Vodafone Idea अभी काफ़ी दिक्कत से जा रहे थे और उसी के बीच में एजीआर का उनके ऊपर प्रेशर आ गया। एजीआर का अमाउंट जानने के बाद उन्होंने रिकैलकुलेट किया, करके उन्होंने कहा कि डीओटी ने जो एजीआर अमाउंट कहा है उससे एक्चुअल जो एजीआर अमाउंट है जो Vodafone Idea ने कैलकुलेट किया वो डिफरेंट है। और सुप्रीम कोर्ट के पास उन्होंने उसके बाद प्ली किया कि वो जो अमाउंट है उसे फिर से रिकैलकुलेट करके देखा जाए और कैलकुलेट करने के बाद जो एक्चुअल करेक्ट जो अमाउंट निकल के आता है वही Vodafone Idea को पे करने के लिए बोला जाए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने जो प्ली किया था वो सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया और उसके बाद Vodafone Idea को फ-, मतलब और कोई अभी चारा उनके पास बचा नहीं है, पूरा अमाउंट उनको पे करना है। और उसके बाद Vodafone Idea ने ये कहा कि वी आर वेरी, मतलब वो काफ़ी अभी चौंक गए हैं ये देख के कि एक गलत चीज़ है जिस चीज़ को वो कह रहे हैं कि सही करने के लिए, लेकिन वहाँ पे उनको वो सुना ही नहीं जा रहा है या फिर वहाँ से उनको कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा है और इसके वजह से उनको 25,000 करोड़ रुपीस एक्स्ट्रा पे करना पड़ रहा है जो उनको पे नहीं करना चाहिए एक्चुअली। ये अमाउंट पे करने के लिए या फिर ये अमाउंट पे करने के वजह से हो सकता है कि Vodafone Idea को इंडियन मार्केट छोड़ देना पड़े। जो अमाउंट उनको पे करना है वो तो वो पे कर देंगे, लेकिन Vodafone Idea India से एग्जिट कर सकता है क्योंकि उनका फाइनेंशियल कंडीशन वैसा ही हो जाएगा। वो पूरा अमाउंट अगर उनको पे करना पड़ेगा, जो डेफिनेटली एक अलार्मिंग बात है, अ, मतलब Vodafone Idea की तरफ से कि अगर इस तरह से चलता रहा तो किसी भी दिन हो सकता है कि आपको एक हफ्ता 10 दिन का टाइम मिले कि Vodafone Idea निकल जाएगा। अब डेफिनेटली Vodafone Idea के जो इतने सारे जो कस्टमर्स हैं उनका क्या होगा, Vodafone Idea के ये जो हज़ारों एम्प्लॉयज़ है उनका क्या होगा, उनके जो पार्टनर्स है, अ, Vodafone Idea से जिन लोगों को पैसा मिलना है उनका क्या होगा।
मतलब डेफिनेटली सभी लोग अभी टेंशन में आ गए हैं। इसके ऊपर अगर और भी कोई you know और भी कोई डेवलपमेंट होता है, मैं हंड्रेड परसेंट आपको वो बताऊंगा, तो ज़रूर से उसके लिए नज़र रखिएगा चैनल के ऊपर। अब सेकंड बात करते हैं रिलायंस Jio Phone NXT के बारे में। रिलायंस Jio Phone NXT हमें मिलने चला है इसी साल के Ganesh Chaturthi में। अब Ganesh Chaturthi में ही क्या मिलेगा या फिर उस दिन से आप फिर से बुकिंग कर पाओगे, और हो सकता है कि इस साल के एंड पे या फिर 2022 के फर्स्ट के अंदर आपके हाथ में ये स्मार्टफोन आना स्टार्ट हो जाए। अब स्पेसिफिकेशन क्या होगा ये तो डेफिनेटली लोग काफ़ी पूछ रहे थे और उसी का एक लीक निकल के आया है जो मैं बताने वाला हूँ। ये चीज़ तो सबको पता है कि ये एक स्मार्टफोन होने वाला है, फ्लैगशिप नहीं होगा, लेकिन जो लोग अभी टू जी यूज़ कर रहे, फीचर फ़ोन यूज़ कर रहे, उन्हीं लोगों को अपग्रेड करने के लिए ये स्मार्टफोन एक्चुअली लॉन्च किया जा रहा है। अब इसका जो प्रोसेसर है, क्वालकॉम का प्रोसेसर होगा ये पता था, लेकिन क्वालकॉम का 215 आपका चिपसेट यहाँ पे देखने को मिलेगा। एंड्रॉयड आपका जो गो वर्जन है उसमें ये देखने को मिलेगा। अब एंड्रॉयड का गो वर्जन वो भी आपका इंडिया के लिए कस्टमाइज्ड होगा, क्योंकि रिलायंस जियो और गूगल दोनों मिलके इसको बिल्ड करें इंडिया के बारे में स्पेशली सोच के। और स्क्रीन जो होगा, स्क्रीन आपका एक एच डी प्लस डिस्प्ले होगा। हम लोग सोच रहे थे एच डी होगा या फिर इसके नीचे का आपको रेजोल्यूशन मिल सकता है, लेकिन ये एक एच डी प्लस आपका रेजोल्यूशन वाला डिस्प्ले होगा। 1440 इंटू सेवन ट्वेंटी का आपका यहाँ पे रेजोल्यूशन देखने को मिलेगा। और जो रैम होने चला है, रैम दो जी बी का होगा और जो इंटरनल स्टोरेज होगा वो होगा थर्टी टू जी बी। हो सकता है कि इसके बाद इसी का कुछ नेक्स्ट वेरिएंट आपको देखने को मिले, जहाँ पे और थोड़ा सा बेटर चिपसेट आपको मिल जाए, रैम थोड़ा सा बढ़ जाए और थर्टी टू जी बी जो स्टोरेज है वहाँ पर भी आप इसे बढ़ा पाओ। यहाँ पे आप मेमोरी कार्ड लगा के इसको इंक्रीज कर सकते हो, लेकिन अगर आपका एंड्रॉयड गो टाइप का अगर आपका कोई ओ एस के अंदर ये आएगा तो दो G B RAM is enough, मतलब काफ़ी स्मूथली आप इसे यूज़ कर पाओगे। रिलायंस Jio Phone NXT के बारे में और भी अगर कुछ डिटेल्स निकल के आता है मैं वो भी मैं आपको वीडियो बना के बताऊंगा। और जैसे मैंने कहा बंगाली वाला वीडियो जरूर से देखिएगा और बताइएगा अगर आप बंगाली समझ में आता है, क्वालिटी कैसा लगा। काफ़ी हार्ड वर्क करके मैंने वो वीडियो बनाया है। दोस्तों thank you so much for watching, I love you, चलो बाय।